So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ who will you marry, आपकी शादी किससे होगी। ये चार्म्स रीडिंग भी होने वाली है। ओके, इसमें हम चार्म्स भी यूज़ करेंगे गाइस। ओके, सो यहाँ पे आपके सामने फर्स्ट पाइल है गाइस, डेस्टिनी कार्ड, ठीक है। एंड ऑल्सो अगर आपके date of birth first pile में से आती है तो आपको फर्स्ट पाइल पिक कर लेनी है। ऑल्सो यहाँ पे आपके लिए सेकंड पाइल है faith card. Okay, so faith card अगर आप पिक करना चाहते हो तो आपके लिए सेकंड पाइल, और अगर आप अपने लिए अपनी डेट ऑफ बर्थ पिक करना चाहते हो तो इजी वे है आपके लिए, तो वो सेकंड पाइल आप पिक कर लीजिएगा। ओके, सो आप जूम आउट भी कर सकते हो, यूट्यूब ने ये न्यू फीचर भी ऐड ऑन किया हुआ है, ठीक है। सो गाइज, रीडिंग स्टार्ट करने से पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन का दबा के ऑल पे सेट कर दो सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अगर आपको पर्सनल रीडिंग बुक करवानी है, आपको पर्सनल रीडिंग प्लस मतलब अपने टैरो प्लस कुंडली रीडिंग करवानी है, ठीक है, वो भी आप करवा सकते हो। एंड ऑल्सो गाइज, अगर आप लोगों को टैरो रीडिंग ही करवानी है या स्पेल्स बुक करवाने हैं तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हो। 2024 की फुल ईयरली रीडिंग भी आप बुक करवा सकते हो। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं फर्स्ट पाइल से। Okay, so who will you marry, आपकी शादी किससे होने वाली है इस साल में, या इस साल होगी या नहीं, ठीक है। सो गाइज, यहाँ पे आपके सामने है, अगर आपने डेस्टिनी कार्ड को पिक किया है गाइस, मैं एक छोटी सी क्लिप भी लगाई होंगी, ठीक है। जब आपने इस पिक पाइल को पिक किया है ना, उस टाइमिंग के ऊपर ही जस्ट होगा कि आपको जहाँ से अपनी पाइल को चूज करना है, ठीक है, वहाँ से आप देख लेना। एंड यहाँ पे गाइज अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है 2 11 5 15 9 3 17 7 21 19 27 25 23 एंड 29, तो आपके लिए है first pile. Okay and guys, अगर आपने डेस्टिनी कार्ड को पिक किया है तो गाइज आपके लिए सबसे पहले चीज, and also tarot reading plus ये चार्म्स रीडिंग होगी, हम लास्ट में चार्म्स भी देखेंगे आपके लिए। ओके, स्पेशली सो यहाँ पे डेस्टिनी आपको ये शो कर रही है कि जिससे भी आपकी शादी होगी वो पर्सन आपके लिए डेस्टिन्ड है। ओके, ऐसा होता है कुछ लोगों के लिए कि उनकी शादी डेस्टिन्ड टाइम, डिवाइन टाइम पे ही होती है। कुछ लोगों के लिए ऑप्शंस भी होती हैं कि उनको डिवाइन टाइम के ऊपर करना है मैरिज, या फिर आ, उनके लाइफ में जब उनका मन है, लाइक होता है ना, कई लोगों की किस्मत में होता है कि हाँ उनको लव मैरिज करनी है। सो लव मैरिज की को आप एक तरह से दिख इस इस तरह से नहीं लिख सकते कि ये डिस्टेंट थी या फिर इसको टाइम लगा है बहुत होने में। नो, अगर जैसे अरेंज मैरिज है गाइस, वो घर वाले ढूंढते, कितने रिश्ते ढूंढते और एक पर्सन ही हम हमारे लिए होता है, है ना। सो वो यहाँ पे शो किया जा रहा है कि डेस्टिन्ड पर्सन से ही आपकी शादी होने वाली है। ये आपके ट्विन फ्लेम भी हो सकते हैं because यहाँ पे मैस्कुलाइन एंड फेमिनाइन एनर्जीज आई हुई हैं। अगर ट्विन फ्लेम नहीं तो ये पर्सन आपको सिखाएंगे कैसे बैलेंस करना है अपनी लाइफ में, ओके। एंड यहाँ पे ऑल्सो यूनिवर्स, यहाँ पे ईश्वर, भगवान, अल्लाह, जो भी आप बोलना चाहते हो वो यहाँ पे खड़े हैं। गौतम बुद्धा की एनर्जीज हैं एंड ऑल्सो अगर आपको पीरों फ़कीरों का भी पता है तो उनकी भी यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे ये एनर्जी यूनिवर्स आपका साथ देते हुए दिख रहे हैं, ओके। आपकी शादी में यूनिवर्स का साथ यहाँ पे दिख रहा है हंड्रेड परसेंट। सो सबसे पहले तो हम टैरोट के थ्रू देखेंगे, ओके। ये मेरा न्यू डेक है जो मैं अभी जोडियक साइन 2024 की डिटेल रीडिंग्स में ही यूज़ कर रही थी, तो मैंने आज सोचा कि क्यों ना आज किया जाए, है ना। एंड न्यू ईयर भी आ ही गया है, तो आप happy new year to everyone. तो आज I think last day है ईयर का 23 का, सो मैंने सोचा कि यस इसके लिए भी यूज़ किया जाए, it's okay. 2023 आप सभी के लिए अच्छा रहोगे I hope, and 2024 उससे भी बेटर हो आपके लिए। आपकी शादी किससे होगी गाइज ये देख लेते हैं, ओके, है ना। सबसे पहले तो आपके लिए है नाइट ऑफ वॉन्ड्स कार्ड, ठीक है। ऑल्सो क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जीज है, एट ऑफ कप्स, ओके। आप लोग Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces राशि के हो सकते हो। यहाँ पे है star card, okay, wow great. Ace of cups, nice, wow. Emperor card is here, great. Four of swords की एनर्जीज हैं फर्स्ट पाइल आपके लिए, ओके। हाई प्रीस्टेस की एनर्जीज हैं यहाँ पे, okay great. Bottom of the deck is hangman, ठीक है, हैंगमैन की एनर्जीज हैं यहाँ पे। मिडिल एनर्जीज क्या है यहाँ पे, okay, four of pentacles, okay.
सो, यहाँ पे क्या एनर्जीज हैं आपके लिए guys? Okay, two of cups यहाँ पे इसके नीचे ही है। Wow, great. Ace of pentacles. Okay, so bottom of the deck is queen of pentacles. Okay, so यहाँ पे गाइस किससे होगी आपकी शादी? ये जो भी पर्सन है, मुझे ऐसा लग रहा है बहुत पैशनेट एनर्जीज में आपकी तरफ कोई पर्सन आए हुए हैं, बट आपकी शादी किनसे होगी? ये वो पर्सन होंगे जो पहले तो बहुत पैशनेट रहेंगे आपके लिए, बट थोड़ा सा बाद में जाकर आपके लिए लाइक होता है ना, वो अपने ऊपर भी काम कर रहे हैं और आपको भी टाइम दे रहे हैं, है ना। सो, यहाँ पे शो किया जा रहा है कि यस, ये पर्सन एम्परर की एनर्जीज में आते हुए दिख रहे हैं। आपके पास दो ऑप्शंस हो सकती हैं, ठीक है। एंड अगर आप मेल एनर्जीज में हो, आप फेमिनाइन एनर्जीज में नहीं हो, तो आपकी जो पर्सन होने वाली है बहुत इमोशनल एंड केयरिंग होने वाली है। एक पर्सन तो जहाँ पे बहुत ज़्यादा इमोशनली केयरिंग मीन्स बहुत इमोशनल्स हैं, इमोशनल है, ठीक है वो, एंड बहुत इमोशंस उसमें भरे हुए हैं, बहुत लव है उसके अंदर, मदरली नेचर है उसके अंदर भरा हुआ, ठीक है। एंड दूसरा पर्सन है उसके अंदर ईगो भरी हुई है, गुस्सा है यहाँ पे, लाइक कठोर मन बन चुका है, बट यस ऊपर से स्ट्रॉन्ग, मतलब ऊपर से बहुत कठोर है, अंदर से बहुत सॉफ्ट है वो भी पर्सन, ठीक है। एंड जैसे होता है ना कोकोनट, ऊपर से बहुत कठोर, अंदर से बहुत ही ज़्यादा नरम, ठीक है, एंड खाने के लिए भी अच्छा। सो, बहुत अच्छे होने वाले हैं पर्सन, अंदर से इनका मन बहुत अच्छा होगा, बट यस थोड़ी सी सिचुएशंस की वजह से ऐसी लाइफ में इनकी सिचुएशंस आई हैं जिनकी वजह से ये ऐसे बन गए एम्परर की एनर्जीज में। Okay, and ace of cups new love की एनर्जीज दिख रही है। जो भी पर्सन होने वाले हैं ओवरफ्लोइंग लव इनकी तरफ से आपको देखने को मिल सकता है। Okay, and also four of swords की एनर्जीज हैं। फोर ऑफ स्वॉर्ड्स शो कर रही हैं कि ये पर्सन जो भी है, या तो ये पर्सन को हीलिंग कर, ये पर्सन ही हील होकर आपकी तरफ आएंगे, ठीक है। थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी से निकलकर, means three of swords means आपके जो भी ये पर्सन होंगे, इनका हार्ट ब्रोकन हार्ट हुआ होगा एंड उसके बाद ये हील हुए हैं, ठीक है, उसके बाद ही ये पर्सन आपकी तरफ आए हैं। एंड ये पर्सन मूव ऑन कर रहे हैं चीज़ों से, जब आप इनसे मिल सकते हो, ये भी हो सकता है कि जब आप इनको मिलो आ, ये पर्सन मूव ऑन कर रहे हों, ठीक है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा स्ट्रक एनर्जीज में भी हो सकते हैं या आप इस एनर्जीज में हो सकते हो गाइस, जब भी आपके पर्सन आपको मिलेंगे, ठीक है, जिनसे भी आपकी शादी होगी, आप या तो स्ट्रक होगे बहुत ज़्यादा पास्ट में। एंड मुझे ये भी दिख रहा है कि ये पर्सन फॉरेन से हो सकते हैं, I don't know why, but yes कुछ लोगों के लिए, स्पेसिफिक पीपल के लिए ये पर्सन फॉरेन से हो सकते हैं।
एंड मूव ऑन करना, ये पर्सन या तो तब मिलेंगे जब आप ये मूव ऑन कर रहे होंगे, स्टक हैं अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा, ठीक है, या आप इनको तब मिलोगे जब आप ये स्टक होंगे एंड आप इनकी हेल्प करोगे इन सब सिचुएशन से बाहर निकलने की। हाई प्रीस्टेस आई है, the star card है, ये शो करता है ये पर्सन फेमस भी हो सकते हैं, हाईएस्ट अथॉरिटी पे हो सकते हैं, ठीक है। अगर गर्ल है तो वो थोड़ी सी मुझे ऐसा लग रहा है कि यस फेमिनाइन एनर्जीज में दिख रही हैं, ठीक है, लाइक घर पे रहना and all that household shows, okay. And yes अच्छी वेल क्वालिफाइड ये भी होंगी, बट यस फैमिली वुमेन इनको कह सकते हैं हम, ठीक है, फैमिली गर्ल हो सकती है ये। एंड कुछ ना कुछ तो ये भी अर्न कर रही होंगी, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि यस सेविंग्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, या तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा सेविंग्स करके बैठे होंगे जब आप इनकी लाइफ में आओगे, ठीक है। एंड ऑल्सो ये भी दिख रहा है ये पर्सन जो भी हैं ये बहुत ज़्यादा होता है ना ऑब्सेस्ड हो जाते हैं चीज़ों से, या ये अगर इनके पास कोई चीज़ चलेगी तो ये किसी और के पास नहीं जाने देंगे, ठीक है। सो ये एनर्जीज दिख रही हैं यहाँ पे। बहुत ज़्यादा कंफर्ट जोन में रहना इनको पसंद है एंड इनकी अवेकनिंग चल रही होगी जब ये पर्सन आपकी लाइफ में आएंगे। एंड आपके लिए पाइसेस राशि, Aries, Pisces, Scorpio, Aquarius and also Pisces राशि, ओके। सो ये राशियाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। बहुत इंट्यूटिव भी हो सकते हैं, हीलर हो सकते हैं ये पर्सन, ठीक है। हीलर, इंट्यूटिव बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, इनकी इंट्यूशन बहुत हाई होगी, ठीक है। थोड़े कठोर होंगे, थोड़े गुस्से वाले हो सकते हैं, या आपके फादर बहुत इंपॉर्टेंट रह सकते हैं इस रिलेशनशिप के रिलेटेड। यहाँ से देख लेते हैं क्या एनर्जीज हैं आपके लिए। रेस्ट एंड रिजुविनेशन, गाइज ये दोनों ही कार्ड्स रेस्ट एंड रिजुविनेशन को दिखाते हैं थोड़ा, ठीक है। एंड विश फुलफिलमेंट को भी शो करता है ये कार्ड, तो ऑफ कोर्स आपकी विश फुलफिल की जाएगी यूनिवर्स की तरफ से, क्या पता आपने ऐसे ही पर्सन को मांगा हो, है ना। एंड वे मैच्योर एनर्जीज में हो, ठीक है, एंड इमेच्योर ना हो, एंड रिच हो, कोई अथॉरिटेटिव पोजीशन इनके पास हो, एंड रेस्ट एंड रिजुविनेशन की एनर्जीज। एंड गाइस क्लेम कर सकते हो आप इस रीडिंग को लाइक करके, है ना। एंड ऑल्सो मुझे भी पता चल जाएगा कि यस आपने, आपको ये पसंद आई है रीडिंग, है ना। सो रेस्ट एंड रिजुविनेट करो। एंड यहाँ पे दो चक्रास तो आ ही चुके हैं आपके लिए। थर्ड चक्र आर्केंजल चैमुअल की एनर्जीज हैं, फिफ्थ चक्र आर्केंजल गैब्रियल की एनर्जीज हैं। सो ये शो करती हैं कि आपके जो भी ये पर्सन है इनकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी हो सकती हैं, बोलने में बहुत अच्छे हो सकते हैं। एंड ऑल्सो ये पर्सन गाइस, अ, इनका जो will power है ना बहुत स्ट्रांग रहने वाली है, मैंने जैसे बताया भी है, ठीक है। अंदर से बहुत स्ट्रांग रहेंगे, इनका हार्ट बहुत लाइक होता है ना कठोर भी हो सकता है, या बट मैं कहना चाहती हूँ अंदर से इमोशनल है बट वैसे कठोर है कि यस, अ, बोलना, बोलने में हो सकते हैं, बोल चाल में कठोर हो सकते हैं, है ना। सो ऑल्सो इनका माइंड बहुत शार्प रहेगा, इनकी इंट्यूशन, इनका जो क्राउन चक्र है ना वो बहुत ही ज़्यादा ओपन यहाँ पे मुझे दिख रहा है। Patience, okay. So women holding a coin, मुझे ऐसा लग रहा है ये पर्सन आपको बहुत पेशेंस भी रखवा रहे हैं, या आप बहुत पेशेंस रख के बैठे हो कि कब आपकी शादी होगी। ये मुझे यहाँ एनर्जीज दिख रही हैं। एंड ये जो भी पर्सन है बहुत अच्छी एनर्जीज में, अगर गर्ल है तो बहुत अच्छे इंट्यूटिव है, ब्लैक एंड पर्पल कलर इसका फेवरेट हो सकते हैं, ठीक है, एंड ऑल्सो रेड भी या वाइट भी। एंड मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस, अ, ये जो भी गर्ल है या बॉय है बहुत ज़्यादा मनी माइंडेड भी रहने वाले हैं, मनी माइंडेड, ठीक है। इनको पैसे, अ, जहाँ से मुझे ऐसा लग रहा है वो बिजनेस कर रहे हैं या बिजनेसमैन है या चाहे जॉब में है, मनी यहाँ पे इम्पोर्टेंट दिख रही है, वही जॉब कर रहे हैं ये जो इनको लग रहा था कि इनकी फुलफिल कर रही है हर एक विश को। सो 37 number, 10 number, thirty, 42, 16, 6, 7, uh, 19, 10, 1, 39, 12, 3। Okay, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। Sun, moon, rising and north node में आपके लिए राशियाँ जो मैंने आपको बता रखी हैं वो इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे गार्डन एंड द गेट है, आपके पास ऑप्शन है गाइस, या तो आप इस गार्डन से बाहर निकल जाओ, आप मूव ऑन कर जाओ, या अपने कंफर्ट जोन को छोड़कर बाहर निकलो, तभी ये आपको पर्सन मिल सकते हैं, या फिर अंदर ही रहो एंड ये पर्सन खुद चलकर आपकी लाइफ में आएंगे। बट वो थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, देर लग सकती है उस सिचुएशन में, ठीक है। सो ये मुझे एनर्जीज दिखी हैं यहाँ पे। एंड ओके, आपके स्पिरिट गाइड्स आपको क्या बताना चाहते हैं ये देखकर देन मैं आपके लिए गाइस आपके चार्म्स देखूंगी। ओके, चार्म्स रीडिंग है तो ऑफ कोर्स चार्म्स तो देखने बनते ही हैं। ओके, होली एमेथिस्ट की एनर्जीज हैं, डिवाइन एल्केमी की एनर्जीज हैं। आप एमेथिस्ट क्रिस्टल या तो परचेज कर रहे हो या आपको लग रहा है कि यस आपको परचेज करने की ज़रूरत है, आपको अपने पीस, अपने आप को काम रखने के लिए। Move beyond current challenges, focus on what you desire. So focus करिए जो भी आपकी इच्छाएं हैं उनके ऊपर, ठीक है, एंड फॉलो करिए जो भी, फोकस करिए उन सब चीज़ों के ऊपर एंड ऑल्सो मूव करिए बियॉन्ड करंट चैलेंजेस। जो भी आपके करंट अभी इस टाइम पे लाइफ में चैलेंजेस चल रहे हैं उनसे मूव ऑन करने की कोशिश करिए, मूव करिए उनसे आगे। ओके, काली माँ इज here guys, आपकी थर्ड आई चक्र या इस पर्सन के थर्ड आई चक्र बहुत ओपन हो सकते हैं, काली माँ के भक्त हो सकते हैं आप या वो, ठीक है, या मानते होंगे, ठीक है। And I don't know West Bengal की एनर्जी सुनी मुझे, वहाँ दुर्गा पूजा होती है ना। एंड ऑल्सो यहाँ पे major spiritual changes are unfolding, this is your chance to soar. आपके लिए मेजर स्पिरिचुअल चेंजेस यहाँ पे आते हुए दिख रहे हैं जब भी ये पर्सन आपकी लाइफ में आएंगे। एंड आपकी लाइफ में ये चांस है आपके पास सोर करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए। Okay, this is your chance to soar. Okay, यहाँ से देख लेते हैं। कमांडर अस्तर की एनर्जीज हैं, call to action, take charge, lead by example, walk your talk. So आपको कहा जा रहा है आप क्या कर रहे हो इस टाइम पे, चार्ज लीजिए अपनी लाइफ को अपने हाथों में, अपनी डेस्टिनी को क्रिएट करना सीखिए, ठीक है। एंड क्रिएट करना स्टार्ट कर दीजिए। आपको कॉल की जा रही है कि एक्शन लीजिए अपनी तरफ से कुछ। ओके, आप मुझे फेमस बनते हुए भी दिख रहे हो या ये पर्सन फेमस हो सकते हैं। जैसे जो एक्टर्स होते हैं उनकी जो भी वो पहनते हैं दूसरे लोग वो पहनने लग जाते हैं, है ना, उनकी कॉपी करते हैं। सो वॉक your talk की एनर्जीज हैं यहाँ पे। मेलचेडेक हायर लर्निंग की एनर्जीज हैं। You have learn from experience, more inner studies now required to further progress. So आपके लिए और भी इनर स्टडी रिक्वायर्ड है, ठीक है, फर्दर प्रोग्रेस के लिए। आप लर्न कर रहे हो एक्सपीरियंसेस के थ्रू, ठीक है। You have learn from experience. So guys, अब आपके लिए देख लेते हैं कौन से चार्म्स आना चाहते हैं इस टाइम के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे so many charms are there guys. Okay, so यहाँ पे गाइस सबसे पहले तो हार्ट की शेप है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा केयरिंग हो सकते हैं, बहुत लव यहाँ पे दिख रहा है। ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि यस, आपके जो भी ये पर्सन हैं बहुत ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आने वाले हैं। यहाँ पे बटरफ्लाई की एनर्जीज हैं। ओके, एंड आपके पास की आ सकती है कोई ना कोई आपका घर, ठीक है, या गाड़ी, ठीक है, ये पर्सन के पास हो सकती है। एंड जो भी पर्सन है, एंड यहाँ पे डेथ की एनर्जीज हैं, ठीक है, लाइक ये पर्सन बहुत ज़्यादा चेंज लेकर आएंगे, ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में लेकर आते हुए दिख रहे हैं। साइकिल है यहाँ पे, साइकिल मतलब आपको अपनी नई जर्नी पे लेकर जाता हुआ दिख रहा है, ठीक है, ये पर्सन के थ्रू आप जाते हुए दिख रहे हो। एंड लव की एनर्जीज है, ऑफकोर्स मैंने कहा ये पर्सन बहुत लविंग केयरिंग भी होने वाले हैं। ओके, बट यहाँ पे ना थोड़ा इम्बैलेंस रहने वाला है प्यार में, या तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा प्यार करने वाले हैं या आप थोड़ा कम पीछे जाओगे, ठीक है, थोड़ा सा कम आप होने वाले हो। एंड यहाँ पे लक का साइन है, ठीक है, लक की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। सो लक आपकी लाइफ में इस पर्सन की तरफ से आने वाला है। स्टार फिश की एनर्जीज है यहाँ पे।
ये पर्सन आपकी लाइफ में हैप्पीनेस लेकर आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। स्टार की एनर्जीज हैं यहाँ पे, फेमस हो सकते हैं, वाटर एरिया के आसपास रहने वाले हो सकते हैं। एंड यहाँ पे अगेन नज़र फजर से बचने के लिए ये साइन होता है, ठीक है, वो एनर्जीज हैं यहाँ पे। ट्विन फ्लेम मैंने आपको बोला ही है, ट्विन फ्लेम की एनर्जीज हैं यहाँ पे, इम्बैलेंस की एनर्जीज हैं। अगेन वाटर शेल की एनर्जीज हैं, आपको शेल से निकालने के लिए भी ये पर्सन आने वाले हैं। एंड अगेन वही एनर्जीज सेम, लक की एनर्जीज, ठीक है, लकीएस्ट पर्सन हो सकते हैं पर्सन आपके लिए। Again butterfly, again butterfly, see this transformation is there guys, transformation आपकी लाइफ में ज़रूर आएगी इस पर्सन के आने के बाद। एंड यहाँ पे ना वाटर एनर्जीज इंपॉर्टेंट है because यहाँ पे अगेन मरमेड आई हैं यहाँ पे, ओके, मरमेड की एनर्जीज हैं, made with love. Okay so guys आपको कहा जा रहा है ये दिल प्यार से ही बनाया गया है आपके लिए ही, ओके। एंड यहाँ पे I think yes this is also a fish guys, fish है ये, ठीक है। अगेन वाटर एनर्जीज बहुत ज़्यादा आ रही हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस राशि की ये एनर्जीज हो सकती हैं या फिर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, ओके, ये एनर्जीज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। Again there is a key and also there is a water energies, ठीक है। एंड लव की एनर्जीज आप देख सकते हो, love, I think yes this is love, love की एनर्जीज हैं गाइज। अगेन यहाँ पे फिश है, आप देख सकते हो खुद ही, sorry I think it's a duck, okay, और fish, I don't know, but yes ये पर्सन लॉयल होने वाले हैं, यस, एंड ऑल्सो ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में लेकर आने वाले, बहुत लविंग केयरिंग रहने वाले हैं, ट्विन फ्लेम हो सकते हैं आपके लिए, मैंने यहाँ से भी बोला था एंड चार्म्स में भी आया, सो कंफर्म हो गया है ये। सो फर्स्ट पाइल अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, bye guys. So hello everyone, second pile, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे हो और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ, आपकी शादी किससे होगी guys, who will you marry. So of course ये चार्म्स रीडिंग भी होगी, ओके, हम लास्ट में जाकर चार्म्स देखेंगे। सो, यहाँ पे आपके सामने आपका पाइल है, फेथ कार्ड आपने चूज किया है, या आपके डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है तो आपके लिए है second pile, okay. So guys आपके पर्सन कैसे होंगे, क्या बिहेवियर होने वाला है? ये पर्सन बहुत फेथफुल रहने वाले हैं एंड विश्वास रखें यूनिवर्स आपको अच्छे पर्सन से ही मिलवाएंगे एंड यूनिवर्स की तरफ से कोई ना कोई आशीर्वाद आपको मिलता हुआ यहाँ पे दिख रहा है आपके पर्सन के लिए। जो आप मांगोगे ना, जैसा मांगोगे वैसा ही पार्टनर आपको मिलने वाला है, ठीक है, शादी के लिए। एंड यहाँ पे ना लाइक सी this, यहाँ पे यूनिवर्स है, लाइक हमारी अर्थ है, यहाँ पे भगवान है हमारे, यहाँ पे आप देख सकते हो एस ऑफ कप्स की एनर्जीज लेकर खड़े हैं, ठीक है, एंजल्स।
सो, बहुत ज़्यादा अच्छी एनर्जीज यहाँ पे। एमेथिस्ट क्रिस्टल गाइस ले लो। आई थिंक आपकी लाइफ में ये सब चीज़ें आपकी लाइफ में एकदम से आ जाएं जब एमेथिस्ट क्रिस्टल आप लोग ले लो। I don't know why but yes यहाँ पे एमेथिस्ट की एनर्जीज ज़्यादा हैं। ओके, चाहे रॉ मिल रहा है, चाहे उनका उसका ब्रेसलेट मिल रहा है, ठीक है। अगर लव लाइफ है तो ऑफकोर्स रॉ रोज़ क्वार्ट्स आप ले सकते हो। बाकी गाइस मैंने तो अभी सोल्ड करने स्टार्ट नहीं किए हैं, अगर मैं करूँगी तो ऑफकोर्स मैं आप सभी को बताऊँगी, ठीक है। अगर आपको लेने होंगे देन आप ले सकते हो मुझसे, ठीक है। मैं सोच रही हूँ अभी इस इसके ऊपर भी कि यस मैं ये स्टार्ट करूँ। सो, यहाँ पे ना ये जो भी पर्सन होने वाले हैं, हैव फेथ गाइस, यूनिवर्स आपके लिए कोई बेस्ट पर्सन ही ढूंढ कर लेकर आने वाले हैं, because यहाँ पे वही एनर्जीज हैं। उनके अंदर water and also earth sign की एनर्जीज मिक्सअप होंगी। uh, मतलब टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, या तो आप दोनों ही अर्थ और वाटर का मिक्सचर हो सकते हो, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces, ठीक है। ये राशियां यहाँ पे इंपॉर्टेंट दिख रही हैं मुझे। सो गाइस यूनिवर्स आपको ब्लेसिंग्स देते हुए दिखेंगे जब आपकी लाइफ में ये पर्सन आएंगे, ठीक है। ब्लेसिंग होगी यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए कि ये पर्सन आपकी लाइफ में आए। ओके, सो यहाँ से देख लेते हैं टैरोट के थ्रू आपके लिए क्या आ रहा है। ऑल्सो गाइज ये जनरल रीडिंग है, जितना भी आपसे मैच होगी उतना ही लेना है। एंड ऑल्सो 2024 की गाइज डिटेल रीडिंग्स आ रही हैं आपके लिए इवनिंग में डेली, ठीक है। हर एक जोडियक साइन के लिए आप वो देख लेना, ठीक है। 5 6 7 साइंस तो मैं डाल ही चुकी हूँ। And also happy new year to everyone, second pile also. And जनवरी की फुल प्लेलिस्ट रेडी है, ठीक है, आप देख सकते हो उसको भी, ठीक है। सो यहाँ से देख लेते हैं। एंड ऑल्सो गाइस अगर आपको पर्सनल रीडिंग या स्पेल्स बुक करवानी है, 2024 की ईयरली रीडिंग बुक करवानी है तो आप वो भी करवा सकते हो। सबसे पहला कार्ड ही हेरोफेंट का आ चुका है गाइस आपके लिए, सेकंड पाइल। वाओ ग्रेट, सबसे पहला कार्ड गाइस आया है। एंड ऑल्सो मेरी रीडिंग्स में जब से मैं ये डेक यूज़ कर रही हूँ तब से ही पहली बार आया है ये डेक कार्ड, ठीक है, hierophant. Wow, I think so first time आया। नाइन ऑफ कप्स की एनर्जीज हैं यहाँ पे, ओके। एंड चार्म्स रीडिंग है गाइस, हम लास्ट में चार्म्स भी देखेंगे आपके लिए, ओके। एस ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज हैं, फाइव ऑफ कप्स की एनर्जीज हैं गाइस आपके लिए, four of pentacles, okay, Okay, one card is there. So यहाँ पे मैजिशियन कार्ड आ चुका है आपके लिए। Four of wands, oh my god guys, four of wands. शादी की ही, मैरिज की ही हम रीडिंग कर रहे हैं। फोर ऑफ वॉन्ड्स आ चुका है यहाँ पे। मैजिशियन कार्ड आपने देखा नहीं होगा I think. Okay, and last one है यहाँ पे। Okay, it's a clean chit. Okay, जो भी आप ऐड ऑन करना चाहते हो वो भी आप कर सकते हैं। लास्ट वन है ten of pentacles. Wow guys, wow wow wow. Second pile, क्या कौन हो आप? एंड ये भी हम साइड पे रखेंगे because ये भी मैंने बीच में इंक्लूड कर रखा है, ये साथ में ही आया था, ठीक है। सो इसलिए I think ये क्लीन चिट की एनर्जीज, वैसे तो ये हर एक डेक में आता है ऐसा, ठीक है, एक क्लीन फुल, बट यस मुझे ये लगा कि यस इसको इंक्लूड करना चाहिए, ठीक है। Bottom of the deck page of pentacles की एनर्जीज हैं। मिडिल एनर्जीज क्या है यहाँ पे? Okay, five of pentacles. Okay, great guys, great. Okay, यहाँ पे क्या एनर्जीज है? ओके सो गाइस, कौन है पर्सन ये, किससे होगी आपकी शादी गाइस? ये जो भी पर्सन है मैं आपको बता दूं, आपकी सबसे पहली चीज़ तो अरेंज मैरिज है, या अगर लव भी है ना, लव भी करना चाहते हो तो आप अपनी फैमिली वालों को बताने वाले हो उस पर्सन के बारे में, एंड आपकी अरेंज मैरिज बनकर ही शादी होने वाली है। ओके, सो ये एनर्जी सबसे पहले तो मुझे दिख रही है। एंड ये जो भी पर्सन है, ये जो भी पर्सन है अभी इस टाइम पे, तो मुझे आपको, मुझे ऐसा लग रहा है आप अलोन फील कर रहे हो अपने आप को, या आपके जो भी ये पर्सन है ये सिंगल है इस टाइम पे, या तो इनकी लव लाइफ या आपके साथ जो भी इनकी लव लाइफ है वो तो बहुत अच्छी चल रही है, बट इनकी फैमिली के साथ इनकी नहीं बन रही है, या तो ये मनाने में लगे हुए हैं अपने फैमिली वालों को, है ना। सो इसी पर्सन से आपकी शादी होने वाली है, ठीक है। ये जो भी है पर्सन, चाहे आप अकेले फील कर रहे हो, आप आपकी आप, आपकी लव लाइफ तो अच्छी है, बट यस आपकी फैमिली लाइफ अच्छी नहीं चल रही है, ठीक है। सो फाइव ऑफ पेंटिकल्स, अभी मनी इश्यूज भी दिख रहे हैं आपके पर्सन को। मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी जॉब नहीं मिली है, या आप चाहते हो कि यस वो गवर्नमेंट जॉब लगे then आप दोनों की शादी हो, है ना। सो ये एनर्जीज भी यहाँ पे दिख रही हैं। फोर ऑफ पेंटिकल्स का कंफर्ट जोन नहीं छोड़ना चाहते हो आप दोनों ही अपना, मुझे ये भी एनर्जीज दिख रहे हैं कि यस आप दोनों ही चाहते हो आपकी शादी हो, बट यस नॉर्मल वे में हो, जैसे अरेंज मैरिज होती है वैसे ही, ठीक है, कंफर्ट जोन में रहकर ही शादी करने वाले हो आप लोग, एंड मैनिफेस्टेशंस कर रहे हो ऐसे ही, मैनिफेस्ट कर रहे हो आप दोनों अपने लिए शादी, ओके। एंड एक दूसरे एक दूसरे से ही चाहे कर रहे हो, बट यस आप मैनिफेस्टेशंस कर रहे हो बहुत सारी। यूनिवर्स से मैजिशियन की एनर्जीज आई हैं कि यस आपकी शादी इसी पर्सन से हो, या जो भी आप चाहते हो ना, जैसा भी पार्टनर आप चाहते हो गाइस, चाहे जो भी अभी आप रिलेशन में हो वो ख़त्म हो जाए, बट यस आप मैनिफेस्ट कर रहे हो जैसे पर्सन को वैसे ही यूनिवर्स भेजने वाले हैं आपके लिए। एंड बहुत ही रिच अबंडेंट फैमिली में आपकी शादी होने वाली है एंड ये अरेंज मैरिज ही होगी, ठीक है। अगर लव है तो उसको अरेंज मैरिज में कन्वर्ट किया जाएगा, लव कम अरेंज मैरिज बनेगी वो, ओके। एंड फैमिली वाले मान जाएंगे आप लोग। एंड क्लीन चिट इसलिए आई है क्योंकि यूनिवर्स चाहते हैं कि आप अपनी डेस्टिनी में जो भी ऐड ऑन करना चाहते हो वो आपकी विश है। आपको ये एक तरह से होता है सरप्राइज दिया गया है यूनिवर्स की तरफ से कि यस आप जो चाहते हो वो आप पा सकते हो अपनी लाइफ में। आपके लिए Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus और जेमिनाई, ये राशियां बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आपके पर्सन थोड़े से चाइल्ड लाइक नेचर हो सकता है उनका, बच्चों जैसा बिहेवियर उनका हो सकता है, मुझे दिख रहा है। एंड अगर बच्चों जैसा भी नहीं, अभी वो स्टूडेंट लाइफ ही जी रहे हैं, ठीक है, ये हो सकता है स्टूडेंट लाइफ जी रहे हैं, या आप हो सकते हो ऐसे, ठीक है। So second pile also arrange marriage है, चाहे लव कम अरेंज है, बट यस शादी यहाँ पे है, हंड्रेड परसेंट है, स्टेबिलिटी है मैरिज के बाद, ठीक है। इलेवन इलेवन की एनर्जीज हैं, आपके मैनिफेस्टेशन का ही नतीजा होगा जो पर्सन आपकी लाइफ में आएंगे। आप चाहते हो कि आपको रिच अबंडेंट फैमिली में ही आपकी शादी हो, बहुत अच्छी घराने में आपकी शादी हो, तो वो भी आपको देखने को मिलेगी। ओके, सो वेट करो, पेशेंस रखो, आपकी लाइफ में ऐसा होगा ज़रूर। एंड आपकी विश फुलफिलमेंट की जाएगी, विश फुलफिल की जाएगी। मतलब होता है ना ऐसा कि हाँ आपको बिठाकर सभी लोग आपके आसपास बैठे हैं कि आपको क्या चाहिए क्या चाहिए, ऐसा कुछ एनर्जीज दिख रही है। मतलब होता है ना क्वीन या किंग की तरह रखना, वो एनर्जीज, I don't know कौन हो आप, ठीक है, कैसे आपको रखा जाएगा, बट यस ये एनर्जीज मुझे यहाँ दिख रही है। जनरल रीडिंग है, ओके। ऑल्सो कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी रहेंगी आपकी उनके साथ, अपने पर्सन के साथ भी, आपके इन लॉज के साथ भी बहुत अच्छी एनर्जीज रहेंगी आपकी। ओके, डोर टू स्पिरिट, मुझे ऐसा दिख रहा है ये पर्सन या आपके पास गवर्नमेंट जॉब होगी शादी के बाद, एंड ऑल्सो टीचिंग फील्ड में हो सकते हैं आप दोनों या ये पर्सन। डोर टू स्पिरिट आपके लिए ओपन है, स्पिरिट्स आपके लिए प्रे करते हुए दिख रहे हैं कि यस जो आपको चाहिए वो आपको मिलेगा। यहाँ पे भी लाइक सीरियस आशीर्वाद देते हुए दिख रहे हैं भगवान यहाँ पे आपको कि जो आपकी इच्छा है वैसा ही आपको दिया जाएगा।
So peace की एनर्जी से यहाँ पे शांति आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही है। And also door to personal healing and happiness की एनर्जीज हैं आपकी लाइफ में, हीलिंग एंड हैप्पीनेस आते हुए दिख रही है। आपके लिए डोर ओपन होता हुआ दिख रहा है पर्सनल हीलिंग एंड हैप्पीनेस का, ठीक है। एंड ये पर्सन आपकी लाइफ में खुशियाँ लेकर आएंगे एंड ऑल्सो हीलिंग प्रोवाइड करेंगे आपको। And see this four of wands के ऊपर ही सेलिब्रेशन की एनर्जीज हैं। बहुत रिच अबंडेंट फैमिली में जाने वाले हो गाइस आप लोग, ठीक है। एंड आपकी कम्युनिटी के भी हो सकते हैं, क्या पता आप टीचर हो तो वो भी टीचर हो, अगर आप कोई हीलर वगैरह हो तो ऑफकोर्स वो भी हो, अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब टेकर हो तो वो भी हो, ठीक है। कम्युनिटी के आपके होने वाले आपके कास्ट रिलीजन से ही होंगे आपके पर्सन जो भी हैं ये। एंड सेवन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, twenty seven number, thirty two number, thirty two four, twenty five and twenty six and also nine eight five seven seven seven, okay. ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। यहाँ पे ट्रिपल सेवन की भी एनर्जीज हैं। अगर आपको ट्रिपल सेवन नंबर दिखता है तो ये आपके लिए साइन है कि यस आपकी शादी बहुत नज़दीक आ चुकी है, बहुत ही जल्दी आपकी शादी होने वाली है, ठीक है। एंड हॉस्टिलिटीज़ की एनर्जी से थोड़ा सा यहाँ आपके पर्सन या आप थोड़े से फाइटिंग स्पिरिट में रहने वाले हो, ठीक है। अगर उन्होंने कुछ बोला तो ऑफ कोर्स थोड़ा लड़ लोगे यहाँ पे, ठीक है। बट यस छोटे मोटे झगड़े होते रहते हैं, है ना, मैरिजेस के बाद, शादी के बाद। सो मूव वॉक वे करो इन सब चीज़ों से, मूव अवे, मूव ऑन करो, ठीक है, इन सब चीज़ों से। जो भी फालतू की जैसे होता है ना, थोड़ी सी लड़ाई झगड़ा हुआ और उसको दिल पे लगा लिए, कुछ लोग होते हैं ऐसे। सो वो चीज़ें नहीं करनी चाहिए। पता तो है कि शादी के बाद इसी पर्सन के साथ रहना है, है ना। सो क्यों इतना गुस्सा करना। ओके, सो स्पिरिट गाइड्स आपके क्या बताना चाहते हैं। इसके बाद गाइड्स हम आपके लिए डायरेक्टली आपके चार्म्स देखेंगे, ठीक है। लास्ट शफल, ओके। सो यहाँ पे ऑडिन आए हैं, साइकिक इनसाइट की एनर्जीज हैं। Your third eye is open, see truth for what it is, follow your intuition. So आपको कहा जा रहा है फॉलो करिए अपने इंट्यूशन को, सच का साथ दीजिए एंड सच देखिए कि क्या सच है चीज़ों में, ठीक है। अपनी थर्ड आई आपकी ओपन हो चुकी है, आपकी इंट्यूशन यहाँ पे बहुत हाई होते हुए दिख रही है। एंड यहाँ पे है होप, होप की एनर्जीज भी यहाँ पे आते हुए दिख रही हैं आपकी लाइफ में। लव एंड एक्सेप्टेंस की एनर्जीज हैं। Love is yours, recognise your divine worth, choose loving thoughts. आपको कहा जा रहा है लविंग थॉट्स चूज करिए, रिकॉग्नाइज करिए अपने डिवाइन वर्थ को, ठीक है। आप कितने वर्थ ही हो अपनी लाइफ में, ठीक है। लव आपके लिए बना है, ठीक है। प्यार के ऊपर फोकस करिए, लव के ऊपर फोकस करिए, सभी को प्यार दीजिए चाहे जैसी मर्जी सिचुएशन है। ओके, डियाना आई है आपके लिए, फोकस्ड इंटेंशन की एनर्जीज हैं। ओके, सो आपको कहा जा रहा है think about what you desire, आपकी क्या इच्छाएं हैं उसके उसके बारे में सोचिए। Set your sights high, expect the best possible outcome. So अपने लिए बेस्ट पॉसिबल आउटकम पाने की कोशिश करिए, ठीक है। एंड ऑल्सो उसके ऊपर ही फोकस रहिए। एंड जैसे पार्टनर आपको चाहिए उन सब चीज़ों को यूनिवर्स को बताओ, ठीक है, ऐसे पर्सन चाहिए मुझे, सो that आपको वैसे ही पर्सन से मिलवाया जाए। होली एमेथिस्ट की एनर्जीज हैं लास्ट। आप एमेथिस्ट मैंने आपको बोला बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, एमेथिस्ट ले लो गाइस, एमेथिस्ट ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है आपकी शादी करवाने में, ठीक है। डिवाइन एल्केमी की एनर्जीज हैं आपकी, क्या पता डिवाइन एल्केमी आपका हार्ट चक्रा हील हो जाए उससे, एंड आपकी मैरिज के डेज पास आ जाए जब आपके पास एमेथिस्ट आए, है ना। Move beyond current challenges, focus on what you desire. आपकी क्या इच्छाएं हैं उसके ऊपर फोकस करो, ठीक है। धर्मा अनफोल्डिंग की एनर्जीज है। Remember that you are on the path, it's love, it's light, it's forgiveness, okay. Take one step at a time to happiness. अपनी खुशियों की तरफ फोकस करिए, अपनी खुशियों के ऊपर के बारे में सोचिए, ठीक है, उसके तरफ एक स्टेप लीजिए अपनी लाइफ में। सो, अगर आपको लगता है कि यस आपके पार्टनर के साथ आपको शादी करनी है, ये आपकी खुशी है, तो ऑफ कोर्स अपना एक स्टेप बढ़ाइए, चाहे दस स्टेप बढ़ाइए, बट उस खुशी को पाने की कोशिश करिए। सो, यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए क्या चार्म्स आ रहे हैं, ठीक है। ओके सो गाइस मैंने सोचा इसी के ऊपर आपके लिए चार्म्स देखे जाएं, है ना आज। सो, यहाँ पे स्टार फिश है, आपके पर्सन फेमस हो सकते हैं। यहाँ पे है आपके लिए डेथ की एनर्जीज, यहाँ पे है आपके लिए ट्रांसफॉर्मेशन आते हुए दिख रही है पर्सन के आने के बाद, ओके। लक की एनर्जीज आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही हैं, ठीक है। लकी पर्सन हो सकते हैं ये पर्सन आपके लिए। एंड अगेन स्टार है यहाँ पे। सो स्टार मीन्स आपके पर्सन स्टार हो सकते हैं, फेमस हो सकते हैं, आपके आसपास के एरियाज में फेमस हो सकते हैं। डॉल्फिन की एनर्जीज हैं, बहुत लव एंड हार्मनी आप दोनों में बनी रहेगी। डॉल्फिन्स इसी का साइन होते हैं। एलिफेंट, आपके पास बहुत बिग हाउस, बिग कार होने वाली है शादी के बाद, ठीक है। आपके पर्सन के पास होने वाली है ये सब चीज़ें, ठीक है। बड़ी बड़ी चीज़ें उनको पसंद है हर एक चीज़ में। एंड यहाँ पे कैट है, कैट आपको शो कर रही है कि यस ये जो भी पर्सन है ये बहुत इंट्यूटिव हो सकते हैं, आप बहुत इंट्यूटिव हो। चेंज लेकर आएंगे। अगेन सेकंड हाथी है यहाँ पे, गणेश महाराज के भक्त हो सकते हैं, गणेश जी के, ओके। एंड ऑल्सो मुझे ऐसा लग रहा है ये पर्सन बहुत ज़्यादा बिग चीज़ों को ही पसंद करते हैं, बड़ी चीज़ें, ठीक है। थोड़े हेल्थी भी हो सकते हैं ये पर्सन आपके, ठीक है, थोड़े से हेल्थी हो सकते हैं ये पर्सन। यहाँ पे ना गाइस सी हॉर्सेज आए हैं, आप देख सकते हो दो सी हॉर्सेज हैं गाइस, कपल है यहाँ पे, ओके। डेस्टिन्ड पार्टनर ही आपके होने वाले हैं, आपको दिख रहे होंगे sea horses. Okay, I think आपको यहाँ से दिखेंगे। Okay, wow, oh wow guys, it's a third elephant. Wow, तीन एलिफेंट यहाँ पे आ चुके हैं गाइस आपके लिए। सो ये शो कर रहे हैं कि आपकी लाइफ में आप लकीएस्ट पर्सन भी हो सकते हो, अबंडेंट, अबंडेंस का भी साइन होते हैं, ठीक है, ये एलिफेंट्स, ठीक है। एंड ऑल्सो सी एरिया बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, लाइक हमारे यहाँ पे कोस्टल एरियाज होते हैं, जैसे वेस्ट बंगाल है, ठीक है, कोलकाता है, यहाँ पे गोवा है, यहाँ पे बॉम्बे है, ठीक है। बहुत सारी स्टेट्स हैं जो कोस्टल एरियाज के आसपास पड़ती है, चेन्नई, केरला, ठीक है, एंड ऑल्सो तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश जैसे है ना, इनके स्टेट्स हैं जो भी है, इनके एरियाज पड़ते हैं कोस्टल एरियाज के आसपास। एंड लव की एनर्जीज आई हैं। एंड यहाँ पे ना क्लोव आया है, सॉरी क्लोव कह रही हूँ, ये लीफ आया है, ठीक है। सो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट अबंडेंस की एनर्जीज लेकर आता है, ठीक है। अगेन बटरफ्लाई ट्रांसफॉर्मेशन है यहाँ पे दिख रही है, चेंज यहाँ पे आपकी लाइफ में ये पर्सन लेकर आते हुए दिख रहे हैं। सो सेकेंड पाइल, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है, चाहे 2024 की रीडिंग, ईयरली रीडिंग है, है ना, या फिर अपने लिए टैरो रीडिंग प्लस कुंडली रीडिंग करवानी है, अलग अलग चार्जेस होंगे गाइज, ओके इसके। एंड ऑल्सो आपको स्पेल्स करवाने हैं किसी भी चीज़ के लिए, लव, कमिटमेंट, मैरिज, ठीक है, वो आप करवा सकते हो, करियर के लिए भी, ओके। अभी के लिए इतने गाइज, हर हर महादेव, राधे राधे, बाय।